हेलो फ्रेंड लिंग राइस पोटेल किचन किंग में आप सब का स्वागत करता हूँ आज मैं आप सब के लिए और एक निया रेसीपी लेकिया है हूँ आज हम बनाएंगे लेमान राइस दोस्तों ये खाना में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है आज मैं इसको कैसे बनाऊंगा आप आगे देखते रहें तो लेमा राइस बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए एक कड़ाई कड़ाई में डालेंगे थोड़ा सा रिफाइन तेल गरम हो जाने के बाद आप हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गोटा सरसो इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चना डाल, थोड़ा सा उरत की डाल अब हम इसको फ्राय कर लेंगे और जब यह अच्छी तरह से फ्राय हो जाएगा उसके बाद हम इसमें अट करेंगे मुमफली का दाना यह देखिए हमने इसमें डाल लिया मुंपली का बीच और थोड़ा सा काजू आप हम इन दोनों को भी अच्छी तरह से मिला के फ्राय कर लेंगे और यह देखे अब यह अच्छी तरह से फ्राय हो गया है अब हम इस मैट करेंगे, थोड़ा सा अद्रक, दो सुखी मिर्ची और इसको भी हलका सा फ्राय कर लेंगे यह देखिए, यह भी अच्छी तरह से फ्राय हो गिया है, अब हम इस मैट करेंगे, खूब सारा कड़ी पत्ता, इसको डालने से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसके बाद हम इसमें डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, हमने यहाँ पे छोटा चमच में, द आसमती चावल है, चावल को डालने के बाद, इसमें अट करेंगे नमक, स्वात के अनुसर, और इसका उपर एक आधा टुकुड़ा नीमू को भी निचोड देंगे, और नीमू को निचोडने के बाद, इसको हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, अभी हम इसको थो इसको गरमा-गरम प्लेट में सौर्प करेंगे, यह देखिए दोस्तो, हमरा लेमन राइस दिखने में बहुत यह अच्छा लग रहा है, यह दिखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में बहुतना ज़्यादा टेस्टी है, इसलिए आप मेरे बताईवे तेरी की से एक बर घर में बना के जरूर ट्रैक कीजिएगा, और आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा, मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईगा, तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्ट वीडियो में, और एक निया रेशिपी के साथ, ठैंक्स पर वाचिंग में वीडियो फ्रेंड्स.